बिग बॉस OTT सीजन टू में जैद हदीद की हरकतों से दर्शकों का फूटा गुस्सा जैद हदीद कुमला धर्गी का टाग आईए आखरकार क्या है इसके पीछे की वज़ा पूरी खबर की जानकारी आपको बताऊंगी इस वीडियो में सल्मान खान के धमागिदार शो बिग बॉस OTT सीजन टू ने लोगों का ध्यान खीचने में कोई कसर नहीं छोड़ी है शो में सभी कॉंटेस्टेंस आगे निकलने के लिए एड़ी चोटी का जोड़ लगा रहे हैं वहीं दूसरी और बिग बॉस OTT सीजन टू में एंट्री के बाद से ही जैड हदीद अगांगशा पुरी पर लट्टू हो गए है उन्होंने अगांगशा पुरी के सामने अपने प्यार का इसहार तक किया था लेकिन उनकी एक हरकत ने अगांगशा पुरी को असहज कर दिया इतना ही नहीं जैड हदीद की इस हरकत ने दर्शे को का भी खूब घौला दिया है खून जैड हदीद का यूँ वेल बिहेवियर लोगों को वाकई पसंद नहीं आ रहा है इंपांग जैड हदीद के कई ऐसे वीडियो हैं जिनसे सोशल मीडिया पर काफी जादा बवाल मच गया है बिग बॉस OTT सेजन 2 के इस वीडियो को लेकर फैंस नाराजगी साहिर कर रहे है वीडियो में दिखाई दिया है कि अगांगशा पुरी से बात करते हुए जैड हदीद उनकी कमर पर दोनों हाथ रख देते हैं और उन्हें पकर कर अपनी ओर खीचते हैं लेकिन जैड हदीद के इस हरकत से अगांगशा पुरी काफ़ी अंकमपरिबल हो जाती है और उनका हाथ पकड़ कर तुरंध हटाती है इतना ही नहीं वो जैड हदीद से कहती है ऐसा मत करो ये चीज़े मुझे नहीं पसंद ऐसे मैं आपको बता दूँ कि उन्होंने ये भी कहा कि मुझे लोगों का ऐसा चूना बिल्कुल पसंद नहीं आता मैं थोड़ा परिशान हो जाती हूँ जैड हदीद उनकी बाते सुनकर कहते हैं मुझे तुम्हारी बातों से तकलीफ होई जैड हदीद और अकांग्शा पुरी के इस वीडियो को देखने के बाद दर्शक भी हैरान रह गए है उन्होंने जैड के उपर जम कर गुसा भी जाहिर किया है एक यूजर ने बिग बॉस OTTD सीजन टू के कंटेस्टन पर नाराजगी जाहिर करते हुए कहा आप किसी को उसकी जाज़त के बिना ऐसे कैसे चू सकते हो जैड तो अकांग्शा के पीछे कुछ जादा ही पागल हो गया है यहां तक कि जैड हर किसी के साथ फ्लर्ट कर रहा है वहीं दूसरे यूजर ने जैड हदीद को लेकर ट्वीट किया यह जैड हदीद ठरकियों की तरह व्यभार क्यों कर रहा है अकांग्शा पुरी और जियाज शंकर जैसी दूसरी लड़कियों को थोड़ा सीमाएं बनानी पड़ेगी तो अस तरीके से आज जैड हदीद को लोग गुसा कर ठरकी तक बोल रहे हैं बता दे कि जैड हदीद इससे पहले भी अकांग्शा पुरी संग फ्लोड करने के चकर में हदे पार कर गए थे उन्होंने अकांग्शा पुरी की एनर वेर पर भी कमेंट किया था जो कि दर्शकों को जरा भी पसंद नहीं आया तो ऐसे में वाकई जैड हदीद पर लोगों का फूटा है वाकई जबर्दस तरीके से गुसा अब ऐसे में इस खबर पर आपके क्या है राय और आपके क्या है रियाक्शन